गुड मॉर्निंग एवरिवन सो आज है आठ अगस्त और आज के टोप 10 करंट फेर्स ओफ दे जो आपको अपडेट कर देंगे वर्ल्ड के साथ और आपको आने वाले एक्जामिनेशन में हेल्प भी करेंगे स्टैटिक फेक्ट्स भी डिसकस करेंगे साथ साथ हम सो आठ अगस्त के करेंगे लेकिन आज के थोट के साथ थोट क्या है वरी फ्यू पीपल नो बहुत कम लोग ऐसा जानते हैं कि वह बहुत कम जानते हैं बहुत ही अच्छा और डीप थोट है और बिलकुल सच है मुझे आपके सामने है करंट फेर का आज का यूनैस को डिकलेर्ड फर्स्ट स्टेट टू बिकम सुनांवी प्रिपेर्डनेस सुनांद जो आती है उसको पहली बार वो मिला है हम क्या कहते हैं उसको प्रमानता मिली है कि वो कौन सा राज्य है भारत का जो tsunami के लिए prepared है मान्यता मिली है affiliation मिली है हमें ये बताना है तो UNESCO की तरफ से मिली है और भारत का ऐसा कौन सा राज्य है तो वो है D option Odisha Odisha को ही घोशित किया गया है कि first state to become tsunami preparedness किसमें किया है युनेसको ने युनेसको मतलब युनाइटीड नेशन्स एजुकेशनल साइंटिफिक एंट कल्चुरल और्गनाइजेशन उननी सो पंतालीस में इसकी स्थापना होई थी 1945 में और हेड़कॉर्टर रहे इसका पैरिस में फ्रांस के पैरिस में डिरेक्टर जनर बुमनेश्वर सीम नवीन पतनायक गवेर्नर गनेशी लाल इसके लावा उडिसा से बहुत सारे इफेक्ट से मैं जल्दी से बता देता हूं लोंगेस्ट डैम हीरा कुट डैम बना हुआ है उडिसा में ही और अगर पूछे कलिंगा स्टेडियम का है उडिसा में ही कलिंगा अवार्ड मिला था ये भी आपको याद रखना है तो और भी बहुत कुछ है उडिसा से नेशनल पार्ग डैम आप बताईएगा मुझे तो यही फर्स्ट कॉश्चन से इतने फैक्ट सी आज मैं शेयर करूँगा दूसरा कॉश्चन पर मैं चल रहा हूं जल्दी से दूसरा दोकुमेंटरी है मुथोन ए उप्षन जो की एक मल्यालम फिलम है और दूसरी है संराइज जो की हर्यानाग पर बेस है तो यह दोनों को मिला है न्यू योग इंडियन फिलम फेस्टिवल अवार्ड और आपको यह याद रखने है नाम क्यूंकि एक्जाम में यह कुश्चन बनेगा ठीक है A and B C option is the right answer both A and B third question आपके सामने है current fair का India's first special parcel train is flagged from भारत की पहली special parcel train चलाई गई है कहां से कहां तक चलाई गी है यह भी discuss करेंगे कहां से flag off हुई है यह भी discuss करेंगे और यह करती किया इसमें बेसिकली वह चीज़ें होंगी जो perishable आने की बहुत जल्दी ख पहली बार भातिय सरकार ने कोई ऐसी train चलाई है जो कि जो चीज़ें खराब हो जाती है उनको जल्द से जल्द उनके स्थान पर पहुंचाएगी तो सही उत्तर है इसका कहां से स्टार्ट हुई है A option देवलाली देवलाली कहां पर है यह महाराष्टरा में है नासिक के पास एक छोटी सी जगह है देवलाली वहां से इसको फ्लैग ओफ किया जाएगा और जाएगी कहां पर यह तो जाएगी दानापूर में अब दानापूर कहां है बिहार में तो आपको दो चीज़ें याद होगी अगर सीधा पूछ ले कौन सी स्टेट से चलेगी महाराष्टरा स कहां से कहां तक चलेगी महाराष्टरा से बिहार में और सीटी भी मैंने बता दी आपको देवलाली और दानापूर तो पहली ट्रेन है भारत की पारसल ट्रेन आपको याद रखना है फोर्थ कोस्टन पर बढ़ रहा हूं उससे पहले बोलूँगा कि जल्दी से एक बार ना उपी एसी यानि की यूनियन पब्लिक सर्वीस कमिशन और इसके नए अध्यक्ष चुने गए हैं अभी उसका नाम बताना है उनका नाम बताना है तो सही उत्तर है डी ओप्शन प्रदीब कुमाज जोशी प्रदीब कुमाज जोशी अरविंद सकसेना को हटा के जो की पहले प्रेजिडन थे अरविंद सकसेना सोरी चेर्मेन थे उनको हटाके अब बन गए हैं प्रदीब कुमाज जोशी चेर्मेन ओफ यूपी एसी आपको याद रखना है यूपी एसी का सविधान में पूरा डिटेल में लिखा हुआ है तो आर्टिकल भी याद रखने 315 आर्टि प्रेजिडन बने हैं अशोक लवासा ये ऐडी भी एशियन डेवलमेंट बेंक के वाइस प्रेजिडन बने हैं पहले ये कौन थे पहले ये किलेक्शन कमिशनल थे ठीक है चुनाव आयुकत थे तो चारो उप्शन बड़े इंपोर्टेंट है मैंने चारो बता दियें तो द जान सिंग राजपुत वाला केस तो चली रहा है प्रस ये भी चला था नेशनल हैंड लूम डे जो भी बुनकर हैं भारत के और हश्त शिलप हैं जो हातों से कारीगरी करते हैं और कढ़ाई बुनाई का काम करते हैं उनकी आये को बढ़ाने के लिए और सोशियो एकोनोमिक डे बढ़ाने के लिए इस दिन को अब्जर्व किया जाता है हर साल किस दिन किया जाता है सिरफ डेट याद रखनी है साथ अगस्त को साथ अगस्त को नेशनल हैंड लूम डे अब्जर्व करते हैं कल हमने पड़ा था लिटल मैन हिरोशिमा डे ठीक है जो अमेरिका ने जपान पर फैंका था और एक से साथ अगस्त क्या था वूमेन ब्रेस्ट फीडिंग डे था सब सतन पांदिवा सप्ता मनाया गया था तो यह था पांचवा कोस्चन बढ़तों मैं अपने छटे करंट फेर पर आई होप आपको सब चीज़ें जल्दी से ग्रैस्प हो रही होंगी क् कि मैं to the point पढ़ाता हूं कुछ ज्यादा extra नहीं पढ़ाता हूं हाँ important facts जरूर बताता हूं छटा question आपके सामने है who won the first prize in smart India hackathon अब यह smart India hackathon क्या है यह basically हर्याना नहीं उत्तर परदेश के नोड़ा में हुआ था एक university में competition जिसमें अलग-लग organization ने भारत की participate किया था और किस कौन जीता है smart India hackathon तो c option diat इसको जीता है किसको diat defense institute of advanced technology ने सवाड को जीता है smart India hackathon diat के बारे में थोड़े दिन पहले ही हमने पढ़ा था कि corona की रोक थाम के लिए इन्होंने isolation bed बनाए हैं जिसका नाम रखा गया है आश्रे है क्या रखा गया है आश्रे है तो diat के बारे मे है कहां पे headquarter है इसका पूने में यह भी याद रखना है क्या वाड जीता है smart India hackathon तो यह था च्छटा क्रेंट फेर सात्वा क्रेंट फेर आपके सामने आ चुका है which of the following has appointed cricket harman preet core and Suresh Rana as its brand ambassador यह जो दोनों सक्षियत हैं काफी famous है Suresh Rana Indian cricketer रहे हैं काफी अच्छे और जो इसका WTF sports क्या है WTF sports अब इसकी full form क्या है इसकी full form है world trade fantasy क्या है sorry win trade fantasy not world W से win T से trade F fantasy sports जैसे dream 11 होता है वैसे यह WTF sports एक platform है तो इन्हों नहीं अभी अभी हर्मन प्रीत को और सुरेश Rana को brand ambassador निक्त किया है आपको याद रखना है आठवा पर आ चुका हूं आठवा है for speedy disposal of rape cases and poxocase two fast track courts opened in जो rape case आते हैं और poxocase आते हैं उनको जल्दी से खतम करने के लिए जल्दी से निप्टाने के लिए कौन सा राज्य है जिसने दो special courts को ली है fast track courts उससे पहले poxoc क्या होता है protection of children under sexual offenses क्या है protection of children under sexual offenses 2012 में ये बना था rule low बना था क्यों कि अगर कोई minor है और वो 12 साल से छोड़ी लड़की के साथ sexual assault करता है तो उसको non available offense माना जाएगा और उसको 20 साल से ज्यादा से कम से कम 20 साल की सजा और fancy की सजा भी हो सकती है तो ये poxoc act 2012 में लाया गया था अब किसने दो fast track court को ली है बी option मनिपूर is the right answer मनिपूर के cm का नाम है एन बिरेन सिंग गवर्नर है नजमा है पतुला वर्ल्ड का इकलोता floating national park भी मनिपूर में है लोकटक लेक पर बना हुआ है कैबूल लमजाओ नेशनल पाक उसका नाम है लोकटक जील पर वो बना हुआ है तो ये आपको याद रखना है 8th question से जित्ते भी मैंने fact बताए है अब मैं 9th question जो homework का question होगा current fair के लिए आपका और उसके बार 10th होगा static का 9th होगा current fair का और 10th होगा static का तो क्या है what is khalsi system and why it is in news ये khalsi system है क्या google कीजिए search कीजिए जानिये इसके बारे में और ये news में क्यों है बताएगा important चीज है इसलिए मैंने ये डाला है और 10th question आपके लिए static का है इस बार options भी दे दिये गए आपको from where is the single system of courts adopted in the constitution of India सिरफ आंसवरी नहीं detail में पढ़िएगा इसके बारे में तभी benefit होगा हमारे question का motive complete होगा from where is the single system of courts adopted in the constitution of India ये हो गया आपका homework का question तो आज का session कैसा लगा प्लीज बताएगा और जल्दी से समापत करते हैं thank you जुडने के लिए like जरूर कीजिएगा channel को subscribe डाला है अगर किसी ने अभी तक नहीं देखा तो प्लीज जाके देखिए मैंने ट्राइग किया है आई थिंक आपको अच्छा लगेगा reasoning के अलगलग types के different topics के मैंने question डाले है ठीक है और इसके लावा आप Saturday है तो आपको motivational video भी मिलेगा और दस जुडे नहीं thank you for watching this video have a nice day guys please subscribe the channel